नमस्कार दोस्तों मैं गौरब्रता आप देख रहे हैं आरजयो नीज आरजयो नीज में आपका स्वागत है हत्या कर सब दफनाने की आसंका डियम की अनुमती से महला का सब कब्रश निकाला गया आपको बताते चलें बरेली प्रेमनगर थाना छेत्र में एक महला की हत्यागर उसके परवार जनों ने चुपचाप तरीके दफना दिया था रविवार को सस्पी रोहिस सिंग सजावर की रिपोर्ट पर डियम नीतेस कुमार ने अनुमती दी इसके बाद सब को आज कब्रिस्तान से कड़ी सुरक्चा के बीच निकाला गया बहीं पुलिस माबलों को पहले से ही संदिक दुमान कर चल रही है पुलिस का कहना है कि सब को कब्र से निकाल कर सब को पोश्ट माटम के लिए भेजा गया आगे की कारवाई पोश्ट माटम की रिपोर्ट के आदार पर कारवाई की जाएगी बताया जाता है कि पिरेम नंगर थाना चेतर के हार्ट मैन चेतर में रहने वाली बब्बो 46 बर सी पतनी शिद्दिकी की किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई थी इसके बाद 9 अपरेल को महला की निर्वाव हत्या कर दी गई बाद में सब को जलाया गया इसके बाद महला के सब को कब्रिस्तान में गुप्चुप तरीके से दफना दिया गया बताया जाराय सीओ और अस्पी सिटी ने बीते दिन कड़ाई से पूस्ताच की थी लेकिन आज सब को कब्रिस से निकाल कर पोश्ट मार्टम को भेजा गया बारेली से असोक कुमार गुप्ता की रुपोर्ट अब्ला तो यही था कि वो प्रोपर्टी यानी घर चाते थे हमारे नाम हो जाए भावी भावी को भावी को भी जाई लालच था घर मेरे नाम हो जा तो इसलिए इनोंने कुछ इनकी लडाई हुई होई किसी बारे में मा के संग नोने बत्तामीदी करी जावडू से इन पर प्रिज इनका अक्तिया करी गई बहुत भूरी पेचेरी उ Such और गया परेल की हटना है अज काबर से निकाला गया ऐसे उच्णा दी पनीजी का साथे सब कारो हाई के लिए अभी अब धर लिए चाहते हैं चाहते हैं मधी आखरा कर दिया है डिरेंगे चौनी नियालाग परेक्रिस्टान से देशा सास्ति नागर वाले कषिता है सान्य अखराब खाया है अब क्या इन पॉंध दिया है मात हुपे आपहा जाना पर अट्राइट कि तें बाडी पकषर लगह पहते हैं अअच्सक आदो